Hello everyone, welcome to Bandana Academy. मैं वंदना मुदगल। तो आज मैं आपके लिए फिर से N C E R T class six social science पृथ्वी हमारा आवास का चैप्टर एट लेके आई हूँ और ये आज आपका लास्ट चैप्टर है, यानी आज हमारी ये बुक कंप्लीट हो गई है और इसके जो भी पिछले भाग थे वो हमने पहले कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो उन्हें अवश्य देखें, प्लेलिस्ट में जाके आपको सब वन बाई वन मिल जाएंगे। और इसके साथ ही अब हम आपकी दूसरी बुक यानी हिस्ट्री शुरू करेंगे और हिस्ट्री के बाद आपको पॉलिटी यानी आपको सारी बुकें मिल जाएंगी और सब N C E R T solution आपको पूरा हमारे चैनल पर मिलेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ऐसी ही अन्य वीडियो देखने के लिए और सारी वीडियो देखने के लिए। साथ ही साथ आपको प्रैक्टिस सेट भी दिए जा रहे हैं। तो समय आपके पास बहुत कम है, तो अपनी तैयारी को बेहतर करने के लिए एन सी ई आर टी अवश्य पढ़ते रहें और साथ ही साथ प्रीवियस ईयर्स के प्रैक्टिस सेट अवश्य लगाते रहें। ये दो चीज़ें आपकी तैयारी में एक बेहतर भूमिका निभा सकती हैं, तो इन दोनों को आप अवश्य करें। चलो शुरुआत करते हैं। अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक अवश्य कर दें और शेयर भी कर दें अपने दोस्तों को और अपने प्यारे प्यारे कमेंट भी अवश्य किया करें। चलो शुरुआत करते हैं। आज का चैप्टर है हमारा भारत, जलवायु, वनस्पति तथा वन्य प्राणी। आपको ये बुक है तो इन्हें अवश्य पूरा पढ़ना है और इसे हम तभी यानी पूरा पढ़ने के बाद ही हमारी समझ में आता है। और तो चलो शुरुआत करते हैं। आप मौसम के बारे में प्रतिदिन समाचार पत्रों में पढ़ते हैं तथा टेलीविज़न पर देखते हैं तथा अथवा दूसरों को इस संबंध में बातें करते हुए सुनते भी हैं। आप जानते हैं कि मौसम वायुमंडल में दिन प्रतिदिन होने वाला परिवर्तन है। यानी मौसम क्या क्या है, हमारा वायुमंडल में दिन प्रतिदिन जो परिवर्तन होता है उसे हम मौसम कहते हैं। इसमें तापमान, वर्षा, सूर्य का विकिरण इत्यादि शामिल हैं। उदाहरण के लिए मौसम कभी गर्म या कभी ठंडा होता है, कभी कभी आसमान में बादल छा जाते हैं तो कभी वर्षा होती है। आपने ध्यान दिया होगा कि जब बहुत दिनों तक मौसम गर्म रहता है तब आपको ऊनी वस्त्रों की आवश्यकता नहीं पड़ती है। आप खाने पीने में ठंडे पदार्थों को पसंद करते हैं। इसके विपरीत ऐसे भी दिन होते हैं जब आपको ऊनी वस्त्रों के बिना ठंड लगती है, ठंडी और तेज़ हवाएं चलती हैं। इन दिनों में आप गर्म चीज़ें खाना पसंद करते हैं। सामान्यतः भारत में प्रमुख मौसम होते हैं। ये भारत के प्रमुख मौसम हैं। आपका पहला है दिसंबर से फरवरी तक ठंडा मौसम, यानी दिसंबर से जनवरी तक आपकी सर्दियां पड़ती हैं। मार्च से मई तक गर्म मौसम और जून से सितंबर तक दक्षिण पश्चिम मानसून का मौसम, यानी वर्षा होती है और गर्मी भी रहती है। अक्टूबर और नवंबर में मानसून के लौटने का मौसम, यानी शरद ऋतु। ये आपके भारत के प्रमुख मौसम है। अब बात करते हैं शीत ऋतु की। तो ठंडे मौसम में सूर्य की सीधी किरणें नहीं पड़ती हैं, जिसके परिणाम स्वरूप उत्तर भारत का तापमान कम हो जाता है। यानी जो पृथ्वी के अधिकतर जो हिस्से होते हैं और हमारी जो हमारा जो भारत है तो ये उत्तरी गोलार्ध में स्थित है और उत्तरी गोलार्ध में आपका क्या है, कि सूर्य का प्रकाश एकदम सीधा नहीं पड़ता है, तो इसलिए हमारे यहाँ कैसा मौसम रहता है, ठंडा मौसम रहता है। ग्रीष्म ऋतु गर्मी के मौसम में सूर्य की किरणें अधिकतर सीधी पड़ती हैं, तापमान बहुत अधिक हो जाता है। दिन के समय गर्म एवं शुष्क पवन चलती है जिसे लू कहा जाता है और इसे अलग अलग राज्यों में अलग अलग नाम से भी बुलाते हैं लू को। ठीक है, आओ खेलें। इस तरीके की एक्टिविटी आप बच्चों से भी करवा सकते हो कि हमारे देश के सभी भागों में लोग अपने क्षेत्र में पाए जाने वाले फलों के ठंडे पेय जैसे शरबत कहा जाता है का सेवन करते हैं। ये पेय पदार्थ प्यास को बुझाने के लिए सबसे अच्छे साधन है तथा लू के दुष्प्रभाव से शरीर की रक्षा करते हैं। क्या आपने कभी आम, बेर, नींबू, इमली, तरबूज तथा दही का शरबत जैसे छाछ, मट्ठा, मोरी इत्यादि पिए हैं? बहुत से लोग केला तथा आम के मिल्क शेक भी बनाते हैं। गर्मी के बाद पहली वर्षा हमें आनंद प्रदान करती है। हमारी सभी भाषाओं में वर्षा पर गीत हैं, वे सुनने में अच्छे लगते हैं तथा हमें आनंदित करते हैं। वर्षा के दो गानों को याद करें तथा एक साथ मिलकर के गाएं। ये एक्टिविटी आप बच्चों से करवा सकते हो। और वर्षा पर पांच कविताएं को कविताओं को इकट्ठा करें या फिर लिखें। और विभिन्न भाषाओं में वर्षा के नामों की जानकारी अपने मित्रों, पड़ोसी तथा परिवार के सदस्यों से प्राप्त करें। उदाहरण के लिए जैसे हिंदी में वर्षा कहते हैं, मराठी में पाउस, उर्दू में बारिश, ठीक है, और बंगाली में वर्षा। इस तरीके से आप अपने अन्य बच्चों से भी पूछ सकते हो कि आपके यहाँ इसको क्या कहते हैं। दक्षिण पश्चिम मानसून या वर्षा का मौसम, ये मानसून के आने तथा आगे बढ़ने का मौसम है। इस समय पवन बंगाल की खाड़ी तथा अरब सागर से स्थल की ओर बहती हैं। वे पवन वे अपने साथ नमी भी लाती हैं। जब ये पवनें पहाड़ों से टकराती हैं तब वर्षा होती है। यानी समुद्र तल से ये जो पवनें होती हैं इस तरीके से ये स्थल की तरफ बहती हैं। ठीक है, मानसून के लौटने का समय या शरद ऋतु, इस समय पवन स्थल भागों से लौटकर बंगाल की खाड़ी की ओर बहती हैं। अभी हमने पिछली वीडियो में चर्चा की थी, यानी पिछले चैप्टर में हमने पढ़ा था कि बंगाल की खाड़ी किस तरफ है और आपका अरब सागर किस तरफ है। ये आपको अवश्य आना चाहिए, आपको भारत के मैप अवश्य आना चाहिए। ठीक है, तो ये बंगाल की खाड़ी खाड़ी की तरफ बहती हैं और ये मानसून के लौटने का समय होता है। भारत के दक्षिणी भागों विशेषकर तमिलनाडु तथा आंध्र प्रदेश में इस मौसम में वर्षा होती है। किसी स्थान पर अनेक वर्षों में मापी गई मौसम की औसत दशा को जलवायु कहते हैं। ठीक है, यानी किसी स्थान पर अनेक वर्षों में मापी गई मौसम की औसत दशा को जलवायु कहते हैं। बहुत सारी वर्षों में जब हम वहाँ की मौसम को नापते हैं, उसका जो औसत निकालते हैं उसको हम वहाँ की जलवायु बोलते हैं। भारत की जलवायु को मोटे तौर पर मानसूनी जलवायु कहा जाता है। मानसून शब्द अरबी भाषा के मौसम से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है मौसम। भारत की स्थिति उष्णकटिबंध में होने के कारण अधिकतर वर्षा मानसूनी पवन से होती है। भारत में कृषि वर्षा पर निर्भर है। अच्छे मानसून का मतलब है पर्याप्त वर्षा तथा प्रचुर मात्रा में फसलों का उत्पादन। यानी भारत की कृषि किस पर आधारित है? तो ये मानसूनी वर्षा पर आधारित है।
किसी स्थान की जलवायु उसकी स्थिति, ऊंचाई, समुद्र से दूरी तथा उच्चावच पर निर्भर करती है। इसलिए हमें भारत की जलवायु में क्षेत्रीय विभिन्नता का अनुभव होता है। राजस्थान के मरुस्थल में स्थित जैसलमेर तथा बीकानेर में बहुत गर्म स्थान है, जबकि जम्मू तथा कश्मीर के द्रास एवं कारगिल में बर्फीली ठंड पड़ती है। क्षेत्रीय तटीय क्षेत्र जैसे मुंबई तथा कोलकाता की जलवायु मध्यम है। वे नहीं अधिक गर्म है और ना ही अधिक ठंडे। समुद्र तट पर होने के कारण ये स्थान बहुत अधिक आर्द्र हैं। विश्व में सबसे अधिक वर्षा मेघालय में स्थित मौसिनराम में होती है, जबकि किसी किसी वर्ष राजस्थान के जैसलमेर में वर्षा होती ही नहीं है। यानी भारत के जैसलमेर में, ये राजस्थान का जैसलमेर है, तो यहाँ किसी किसी वर्ष वर्षा बिल्कुल भी नहीं होती और सबसे कम वर्षा भी यही होती है। और ये मेघालय के मौसिनराम में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है। अब बात करते हैं प्राकृतिक वनस्पतियों की। हम अपने चारों तरफ विभिन्न प्रकार का पादप जीवन देखते हैं। हरे घास वाले मैदान में खेलना कितना अच्छा लगता है। कुछ पौधे छोटे होते हैं जिन्हें झाड़ी कहा जाता है, जैसे कैक्टस तथा फूलों वाले इत्यादि पौधे। इसके अतिरिक्त बहुत से लंबे वृक्ष होते हैं, उनमें से कुछ बहुत शाखाएं तथा पत्तियां होती हैं, जैसे नीम, आम। तो कुछ वृक्ष ऐसे होते हैं जिनमें पत्तियों की मात्रा बहुत कम होती है, जैसे नारियल। घास, झाड़ियां तथा पौधे जो बिना मनुष्य की सहायता के उपजते हैं उन्हें प्राकृतिक वनस्पति कहा जाता है। क्या आप कभी ये नहीं सोचते कि ये एक दूसरे से किस प्रकार भिन्न है? अलग अलग जलवायु में अलग अलग प्रकार की वनस्पतियां पाई जाती हैं। इनमें वर्षा की मात्रा सबसे महत्वपूर्ण होती है। जलवायु की विभिन्नता के कारण भारत में अलग अलग तरह की वनस्पतियां पाई जाती हैं। यानी भारत में हर जगह अलग अलग जलवायु है, उसी जलवायु के अनुसार वनस्पतियाँ भी पाई जाती हैं। भारत की वनस्पतियों को पांच प्रकारों में विभाजित किया जा सकता है, जैसे उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, उष्णकटिबंधीय पतझड़ वन, कटीली झाड़ियाँ, पर्वतीय वनस्पति तथा मैंग्रोव वन। और ये आपके एग्जाम में यहाँ से आपका प्रश्न बनता भी है कि भारत में कितने प्रकार की वनस्पतियाँ पाई जाती हैं और कौन कौन सी पाई जाती हैं। ये आप चित्र से देख सकते हो, ये आपका उष्णकटिबंधीय वर्षावन है, ठीक है, ये आपके। अब बात करते हैं उष्णकटिबंधीय वर्षावन की। तो उष्णकटिबंधीय वर्षावन उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहाँ वर्षा बहुत अधिक होती है, यानी जहाँ वर्षा ज़्यादा होती है वहाँ उष्णकटिबंधीय वर्षावन पाए जाते हैं। इतने घने होते हैं कि सूर्य का प्रकाश जमीन तक नहीं पहुँच पाता है, यानी ये बहुत ज़्यादा घने होते हैं और सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक नहीं पहुँच पाता है। वृक्षों की अनेक प्रजातियाँ इन वनों में पाई जाती हैं। ये वन वर्ष के अलग अलग समय में अपनी पत्तियां गिराते हैं, फलते भी हमेशा हरे भरे दिखाई देते हैं और उन्हें सदाबहार वन कहा जाता है। अंडमान निकोबार द्वीप समूहों, उत्तर पूर्वी राज्यों के कुछ भागों तथा पश्चिमी घाट की सक्रिय पट्टी में पाए जाने वाले प्रमुख वृक्ष महोगनी, एबोनी तथा रोजवुड हैं। और यहाँ से भी आपका प्रश्न पूछ लिया जाता है कि ये वृक्ष आपके कहाँ पाए जाते हैं।
उष्णकटिबंधीय पतझड़ वन। अब हम बात करते हैं उष्णकटिबंधीय पतझड़ वनों की। हमारे देश के बहुत बड़े भाग में इस प्रकार के वन पाए जाते हैं। इन वनों को मानसूनी वन भी कहा जाता है। ये कम घने होते हैं और वर्ष में के एक निश्चित समय में अपनी पत्तियां गिराते हैं। इन वनों में पाए जाने वाले महत्वपूर्ण पेड़ हैं आपके साल है, सागौन, पीपल, नीम, शीशम। ये मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, ओडिशा तथा महाराष्ट्र के कुछ भागों में पाए जाते हैं। अब बात करते हैं कटीली झाड़ियों की। इस प्रकार की वनस्पतियां देश के शुष्क भागों में पाई जाती हैं। पानी की क्षति को कम करने के लिए इनकी पत्तियों में बड़े बड़े कांटे होते हैं। इनके महत्वपूर्ण वृक्ष हैं कैक्टस, खैर, बबूल, कीकर इत्यादि। ये राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी घाट के पूर्वी ढालों तथा गुजरात में पाई जाती हैं। यानी कटीली झाड़ियाँ और इस तरीके के आपके ये जो वृक्ष हैं इनमें आपका कैक्टस है, खैर है, बबूल है, कीकर है और ये आपके राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी घाट, पूर्वी ढालों तथा गुजरात में पाए जाते हैं। ये इस तरीके से होते हैं और पानी की कमी के कारण इन वृक्षों में क्या हो जाता है, ये कटीली हो जाते हैं। अब बात करते हैं पर्वतीय वनस्पति की। पर्वतों में ऊंचाई के अनुसार वनस्पतियों के विभिन्न प्रकार पाए जाते हैं। ऊंचाई बढ़ने के साथ तापमान में कमी आती जाती है। समुद्र तल से 1500 मीटर से ढाई हज़ार मीटर की ऊंचाई के बीच पेड़ों का आकार शंक्वाकार होता है। ये पौधे शंकुधारी वृक्ष कहे जाते हैं। इन वनों के महत्वपूर्ण वृक्ष चीड़, पाइन तथा देवदार हैं। ये देखो, ये शंक्वाकार हो जाते हैं इस तरीके से ये वृक्ष आपके पाए जाते हैं। अब बात करते हैं मैंग्रोव वन। ये वन खारे पानी में भी रह सकते हैं। ये मुख्यतः पश्चिम बंगाल के सुंदरबन तथा अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूहों में पाए जाते हैं। सुंदरी इस प्रकार के वनों की महत्वपूर्ण प्रजाति है। इसी प्रजाति के नाम पर क्षेत्र का नाम सुंदरबन पड़ा। लीला के माता पिता ने उसके जन्म पर नीम के एक पौधे को रोपा। प्रत्येक जन्मदिन पर उन्होंने अलग अलग पौधे को रोपा था। इनको हमेशा पानी से सींचा जाता था तथा अत्यधिक गर्मी, सर्दी एवं जानवरों से बचाया जाता था। बच्चे भी ये ध्यान रखते थे कि उन्हें कोई नुकसान न पहुंचे। जब लीला बीस वर्ष की हुई तब इक्कीस सुंदर वृक्ष उनके घर के चारों तरफ खड़े थे। चिड़िया ने उन पर अपना घोंसला बना लिया था। फूल खिलते थे, तितलियां उनके चारों ओर मंडराती थी। बच्चों ने उनके फलों का आनंद लिया, उनकी शाखाओं पर झूले तथा उनकी छाया में खेले। इस तरीके से आप बच्चों से एक्टिविटी करवा सकते हो और उनसे कार्य करवा सकते हो और इनसे बच्चे मोटिवेट होते हैं वृक्ष लगाने के लिए। हमें वनों की आवश्यकता क्यों है? ठीक है, अब बात करते हैं वनों की आवश्यकता क्यों है। ये तो चर्चा थी कि किस किस आ, कितने प्रकार के वन पाए जाते हैं। ठीक है, वन हमारे लिए बहुत ही लाभदायक हैं। ये विभिन्न कार्य करते हैं। पेड़ पौधे ऑक्सीजन छोड़ते हैं जिसे हम सांस के रूप में लेते हैं तथा कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करते हैं। पेड़ पौधों की जड़ें मिट्टी को बांध कर रखती हैं। इस प्रकार वे मिट्टी के अपरदन को रोकते हैं। अपरदन का अर्थ होता है बहाव। वनों से हमें ईंधन, लकड़ी, चारा, जड़ी बूटियां, लाख, शहद, गोंद इत्यादि प्राप्त होते हैं।
वन वन्य जीवों के प्राकृतिक निवास स्थान भी होते हैं। पेड़ों की अंधाधुंध कटाई के कारण भारी मात्रा में प्राकृतिक वनस्पतियाँ समाप्त हो गई हैं। हमें अधिक पौधे लगाने चाहिए, जो पेड़ बचे हैं उनकी रक्षा करनी चाहिए एवं लोगों को पेड़ों के महत्व के बारे में बताना चाहिए। हम लोग कुछ खास आयोजन जैसे वन महोत्सव मनाकर अधिक से अधिक लोगों को इस प्रयास में शामिल कर सकते हैं तथा पृथ्वी को हरा भरा रख सकते हैं। ये देखो, ये आपकी सारी चीज़ें हैं, ये हमें वृक्षों से ही मिलती हैं। जैसे दवाइयाँ हैं, आश्रय है, चारा है, ईंधन है, खेल का सामान है, फर्नीचर है, रबड़ है, इमारती लकड़ियाँ हैं, वन्य जीवों का प्राकृतिक आवास है, गोंद एवं लाख है, फल है, शहद है, ठीक है। और इसके साथ साथ आपका ऑक्सीजन, ये सारी चीज़ें हमें वृक्षों से मिलती हैं। तो ये हमारे वृक्षों के आ, हमें वृक्षों की इसलिए आवश्यकता होती है। अब बात करते हैं वन्य प्राणियों की। विभिन्न प्रकार के वन्य जीवों का निवास होता है और वनों में जंतुओं की हजारों प्रजातियां तथा बड़ी संख्या में विभिन्न प्रकार के सरीसृपों, उभयचरों, पक्षियों, स्तनधारियों, कीटों तथा कृमियों का निवास होता है। बाघ हमारा राष्ट्रीय पशु है, ये देश के विभिन्न भागों में पाया जाता है। गुजरात के गिरवन में एशियाई शेरों का निवास है और यहाँ से आपका प्रश्न भी पूछ लिया जाता है कि एशियाई शेरों का निवास स्थान कहाँ है, तो ये आपका गुजरात के गिरवन में है। हाथी तथा एक सींग वाले गैंडे असम के जंगलों में घूमते हैं, तो ये कहाँ पाए जाते हैं? आपके असम में। हाथी केरल एवं कर्नाटक में भी मिलते हैं। ऊंट भारत के रेगिस्तान तथा जंगली गधा कच्छ के रण में पाए जाते हैं। जंगली बकरी, हिमतेंदुआ, भालू इत्यादि हिमालय के क्षेत्र में पाए जाते हैं। इनके अतिरिक्त बहुत से जानवर जैसे बंदर, शियार, भेड़िया, नीलगाय, चीतल इत्यादि भी हमारे देश में पाए जाते हैं। भारत में पक्षियों की भी ऐसी ही प्रचुरता है। मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है और यहाँ से आपके इस तरीके से सीधे सीधे प्रश्न भी बनते हैं। भारत में पक्षी तोता, मैना, कबूतर, बुलबुल तथा बतख इत्यादि हैं। अन्य बहुत सारे पक्षी राष्ट्रीय पक्षी उद्यान भी हैं जो पक्षियों को उनका प्राकृतिक निवास प्रदान करते हैं। उद्यान शिकारियों से पक्षियों की रक्षा करते हैं। क्या आप अपने क्षेत्र में पाए जाने वाले पांच पक्षियों के नाम बता सकते हैं? भारत में सांपों की सैकड़ों प्रजातियां पाई जाती हैं, उनमें कोबरा एवं करेत प्रमुख हैं। वनों के कटने तथा जानवरों के शिकार कर शिकार के कारण भारत में पाए जाने वाले वन्य जीवों की प्रजातियां तेजी से घट रही हैं। बहुत सी प्रजातियां तो समाप्ति भी हो चुकी हैं। उनको बचाने के लिए बहुत से नेशनल पार्क, पशु विहार, जीवमंडल, आरक्षित क्षेत्र स्थापित किए गए हैं। सरकार ने हाथियों तथा बाघों को बचाने के लिए बाघ परियोजना एवं हस्त परियोजनाओं जैसी परियोजनाओं को शुरू किया है। का क्या आप भारत के कुछ पशु विहारों के नाम तथा मानचित्र पर उनकी स्थिति बता सकते हैं? आप वन्य जीवों के संरक्षण में भी अपना हाथ बटा सकते हैं। आप जानवरों के शरीर के विभिन्न अंगों जैसे हड्डी, सींग तथा पंख से बने पदार्थों को खरीदने से इनकार कर सकते हैं। प्रत्येक वर्ष हम लोग अक्टूबर के पहले सप्ताह को वन्य जीव सप्ताह के रूप में मनाते हैं और ये आपका प्रश्न भी बनता है कि वन्य जीव सप्ताह कब से कब तक मनाया जाता है। तो वन्य जीवों के निवास को संरक्षित संरक्षित कर रखने के लिए जागरूकता लाई जा सके। आप बच्चों से इस तरीके से प्रश्न पूछ सकते हो, शिकारी बाघों को क्यों मारते हैं? हमारे वनों से अगर बाघ खत्म हो जाए तो क्या होगा? क्या आपने कभी बाघ को आरक्षित क्षेत्र या चिड़ियाघर देखे हैं जहाँ बाघों को रखा जाता है? अब बात करते हैं प्रवासी पक्षियों की। कुछ पक्षी जैसे पेलिकन, साइबेरियन और क्रेन, स्टॉर्क, फ्लेमिंगो, पिंटेल, बतख, करलियू इत्यादि प्रत्येक वर्ष सर्दी के मौसम में हमारे देश में आते हैं। साइबेरियन क्रेन साइबेरिया से दिसंबर के महीने में आते हैं तथा मार्च के आरंभ तक रहते हैं। आप ये अभ्यास प्रश्न है और इन अभ्यास प्रश्नों को अवश्य देखा करें। कौन सी पवन भारत में वर्षा लाती है? ये इतनी महत्वपूर्ण क्यों है? भारत के विभिन्न मौसमों के नाम लिखिए। प्राकृतिक वनस्पति क्या है? भारत में पाई जाने वाली विभिन्न प्रकार की वनस्पतियों के नाम लिखिए। सदाबहार वन तथा पतझड़ वन में क्या अंतर है? उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों को सदाबहार वन क्यों कहा जाता है? और विश्व में सबसे अधिक वर्षा वाला क्षेत्र कौन सा है? मैंग्रोव वन कहाँ हो सकते हैं आपके? तो ये आपका मौसिनराम है। मैंग्रोव वन कहाँ पाए जाते हैं बताइए। ये खारे जल में भी हो सकते हैं। महोगनी रोजवुड वृक्ष पाए जाते हैं बताइए। ये कौन से कहाँ पाए जाते हैं आपके? ये कमेंट बॉक्स में आप इसका उत्तर अवश्य दें। जंगली बकरी तथा हिम तेंदुए कहाँ पाए जाते हैं? अभ्यास प्रश्नों को सॉल्व करने से आपकी तैयारी बेहतर होती है, तो इन्हें अवश्य सॉल्व किया करें। दक्षिण पश्चिम मानसून के समय आर्द्र पवनें कहाँ बहती हैं? खाली स्थान भरें। गर्मी में दिन के समय शुष्क तथा गर्म पवनें चलती हैं, इन्हें क्या कहा जाता है? ठीक है, आंध्र प्रदेश तथा तमिलनाडु में डैश के मौसम में बहुत अधिक वर्षा होती है, कब वर्षा होती है? और ये आपके दक्षिणी है, तो अभी अभी हमने पढ़ा था। गुजरात के डैश वन डैश का निवास है, यानी यहाँ किसका निवास है और किस जगह निवास है? तो ये आपका, मैं आपको बता दूं, शेर। ठीक है, अब आपको इसको बाकी का आप खुद से करिए। डैश मैंग्रोव वन की प्रजाति है, डैश को मानसून वन भी कहा जाता है। ये आपके अभ्यास प्रश्न थे और ये आप बच्चों से भी करवा सकते हो। तो मिलते हैं हम अगली वीडियो में और अगली बुक के साथ। ठीक है, अब आपकी हम हिस्ट्री को लेंगे और हिस्ट्री कंप्लीट कराएंगे। आपकी ज्योग्राफी कंप्लीट हो गई है, यानी पृथ्वी हमारा आवास, और ये आपका कंप्लीट हो चुका है। तो वीडियो को शेयर भी कर दें और अगर आपने सारी वीडियो नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाके उन्हें भी अवश्य देखें। पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।